नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, ब्रेकिंग न्यूज़ है आज के इस वीडियो में। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं TGT PGT की परीक्षा तिथि और उसके साथ साथ एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती की परीक्षा तिथि के बारे में। आप सबको मालूम है कि कोचिंग बंद हो चुकी है। अभी तो फ़िलहाल जो कोचिंग बंद की गई है तीस अप्रैल तक बंद की गई है, लेकिन ये जो है अभी पिछले अगले दो तीन महीने तक ये कोचिंग बंद रहेंगी। अब तैयारी का विकल्प क्या है? छात्र परेशान है, कोचिंगों में उन्होंने फ़ीस जमा कर रखी है, एडमिशन ले रखी है और कुछ छात्र अभी भी कोचिंग ज्वाइन नहीं किए थे, कोचिंग की तलाश कर रहे थे कोई अच्छी कोचिंग मिले जिसको वो ज्वाइन करे, क्योंकि फॉर्म अभी तक भरे नहीं गए थे TGT PGT के। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे इस तरह की अपडेट आपको समय पर मिलती रहे।
नए छात्रों को बता देना चाहते हैं कि हमारा CP Smart Classes का मोबाइल एप्लीकेशन भी है जो कि गूगल प्ले स्टोर पे उपलब्ध है। आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और हमारे सारे कोर्सेस आप देख सकते हैं जो ऑनलाइन क्लास चलती हैं और जो ऑनलाइन मॉक टेस्ट होते हैं उन सभी के बारे में आप जानकारी ले सकते हैं यहाँ से। दोस्तों ये सभी कोर्सेस हमारे ऑनलाइन एप्लीकेशन पे चल रहे हैं, मोबाइल एप्लीकेशन पे, और इसमें ऑनलाइन क्लासेस आपको बहुत सारे विषयों की मिल जाएंगी देखने को और मॉक टेस्ट भी कई विषयों के हैं। स्पेशली TGT, PGT और GIC प्रवक्ता की क्लासेस यहाँ पर हैं।
दोस्तों कोरोना की वजह से परीक्षाएं टल रही हैं, इसलिए छात्र बहुत ही परेशान है कि माध्यमिक स्कूलों में जो शिक्षकों की भर्तियां चल रही थीं उन भर्तियों का अब क्या होगा। पहला प्रश्न छात्रों की जुबान पर यह है कि क्या जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती परीक्षा जो स्थगित कर दी गई थी पंचायत चुनाव की वजह से, अब वो हो पाएगी कि नहीं हो पाएगी? और TGT PGT जिसका अभी आवेदन चल रहा है वो परीक्षा आखिर होगी तो कब होगी? और इसी बीच में कोचिंग संस्थाएं भी बंद कर दी गई हैं। तो दोस्तों यहाँ पे बात कर लेते हैं, देख लेते हैं कि क्या-क्या यहाँ पे लिखा हुआ है। और यहाँ पे देखिए सबसे पहले जो चीज़ें लिखी हुई हैं उनके बारे में हम आपको बता देते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ लिखा, लंबे इंतजार के बाद शुरू हुई भर्ती कोरोना की वजह से समय से पूरी होने में संदेह है। लंबे इंतजार के बाद, क्योंकि कि बहुत दिनों बहुत सालों के बाद ये भर्ती शुरू हुई थी। TGT PGT आप जानते हैं 2016 में भर्ती आई थी, 2016 के बाद अब 2021 में भर्ती आई, 20 में आने के बाद फिर 21 में चली गई। चार से पाँच साल तक का इंतजार यहाँ पे छात्रों को करना पड़ा। और इसी के साथ है जो माध्यमिक शिक्षक स्कूल, माध्यमिक स्कूलों में जो जूनियर एडेड की भर्ती आई थी वो भी सात साल बाद आई थी। तो यहाँ पे देखिए लिखा है कि प्रदेश सरकार की ओर से सहायता प्राप्त माध्यमिक स्कूलों एवं सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूलों में शिक्षकों के खाली पदों पर लंबे इंतजार के बाद भर्ती की घोषणा की गई। प्रदेश में पंचायत चुनाव और कोरोना संक्रमण के चलते पहले ही जूनियर हाई स्कूलों की शिक्षक भर्ती को स्थगित की जा चुकी है। अब कोरोना संक्रमण के चलते उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षक माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की TGT प्रवक्ता की भर्ती में भी देरी हो सकती है। देरी हो जाएगी, यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, देरी हो सकती है क्योंकि अभी इसके बारे में कुछ भी डिसीजन नहीं लिया गया है। प्रदेश सरकार की ओर से एडेड जूनियर हाई स्कूलों के लिए तो आवेदन प्रक्रिया पूरी करके 18 अप्रैल को परीक्षा की तैयारी थी, परंतु पंचायत चुनाव के चलते परीक्षा स्थगित करनी पड़ी। सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया चल रही है। चयन बोर्ड की वेबसाइट सही तरीके से नहीं चल पा रही है, इसके लिए अंतिम तिथि को 11 अप्रैल से बढ़ाकर 21 अप्रैल तक बढ़ा दी गई है, लेकिन अभी भी समस्या हो रही है फॉर्म भरने में छात्रों को। और छात्रों को एक सलाह दी जाती है कि छात्र भोर में फॉर्म भरें, चार बजे से शुरू करें और छः बजे तक अपना काम कंप्लीट कर लें। इस बीच में फॉर्म भरने की टेंडेंसी ज़्यादा सही देखी जा रही है। बहुत से छात्रों ने मुझे बताया है कि सर हमने अपना फॉर्म इसी टाइम पे भरा है और फॉर्म भरा गया। तो खैर ये तो हो गई फॉर्म भरने की बात। आज सत्रह तारीख हो चुकी है, इक्कीस तारीख चार दिन आपके पास लास्ट बचे हुए हैं, तो आवेदन से वंचित ना होइए सबसे पहली बात तो। और इस बीच चयन बोर्ड ने कई कर्मचारियों और अधिकारियों को कोरोना संक्रमित हो जाने के चलते पूरा काम ठप पड़ गया है। यहाँ तक कि TGT 2016 के सामाजिक विज्ञान के इंटरव्यू को भी स्थगित कर दिया गया है। और अब ये भर्ती जो है, यहाँ पे लिखा जा रहा है क्या ये भर्ती कोरोना की भेंट चढ़ जाएगी। और जो यहाँ पे एक चीज़ और इम्पोर्टेंट लिखी गई है, इसको भी ध्यान देना जरूरी है। प्रदेश के माध्यमिक विद्यालयों में काम कर रहे तदर्थ शिक्षकों को परीक्षा पूरी करके नौकरी देने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है, उसके आदेश पर ही ये भर्ती कराई जा रही है। और सुप्रीम कोर्ट ने जुलाई में ज्वाइनिंग का आदेश दिया है। जुलाई में ज्वाइनिंग का आदेश दिया है तो एक्सपेक्ट ये किया जा रहा था भाई अगर जुलाई में ज्वाइनिंग करवानी है तो जून में परीक्षा करवानी पड़ेगी। जून में परीक्षा करवानी पड़ेगी तो जून के आखिर, जून में आखिर कब परीक्षा करवानी पड़ेगी? तो एक से लेके दस जून के बीच में ये परीक्षा करवानी पड़ेगी अगर जुलाई में ज्वाइनिंग करवानी है तो। अब एक से दस जून के बीच में परीक्षा करानी पड़ेगी और 21 मई लास्ट, 21 और 21 अप्रैल लास्ट डेट है। तो क्या 21 अप्रैल से लेकर डेढ़ महीने में ये परीक्षा कराई जा सकती है? बिल्कुल कराई जा सकती है। अगर 45 दिन का समय मिल जा रहा है फॉर्म भरने के बाद, 45 दिन का पूरा समय मिल जा रहा है चयन बोर्ड को, तो इस 45 दिन में चयन बोर्ड परीक्षा करा सकता है। आप जूनियर शिक्षक भर्ती की, जूनियर एडिटर शिक्षक भर्ती की बात करिए तो वहाँ पे देखिए 18 अप्रैल को परीक्षा की तैयारी पूरी थी। वो पंचायत चुनाव अगर ना आए होते तो ये परीक्षा करा ली जाती। परीक्षा करा ले जाना कोई बड़ी बात नहीं है आयोग के लिए।
और उसके बाद जो रिजल्ट जारी करना होता है उसमें भी थोड़ा टाइम ज़्यादा लेते हैं, लेकिन जब प्रेशर रहता है तो रिजल्ट भी जल्दी जारी कर दिया जाता है। अभी आप उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग का देख लीजिए, रिजल्ट कितनी जल्दी जल्दी आ रहा है। तो यहाँ पे तदर्थ शिक्षकों के मामले में सुप्रीम कोर्ट का जो आदेश है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसलिए यह परीक्षा जून में करवाना बहुत ही आवश्यक है। देखिए, कोरोना का जो संक्रमण अभी चल रहा है इस तरह से, इससे आप लोग परेशान मत होइए और एक पॉजिटिव में इसको लीजिए, क्योंकि देखिए आपकी कोचिंग्स बंद हो गई हैं, तो कोचिंग बंद हो गई तैयारी कैसे करेंगे? ये आपके लिए बहुत बड़ा ड्रॉबैक है कि कोचिंग आपकी बंद हो गई है। वो कोचिंग बंद हुई कोरोना, कोरोना संक्रमण के कारण। जो लोग कोचिंग ज्वाइन किए थे, फीस जमा किए थे, अब उनकी कोचिंग में इतनी व्यवस्था तो होनी चाहिए थी, क्योंकि पिछली बार कोरोना का हम देख चुके हैं संक्रमण, कि ऑफलाइन को ऑनलाइन में कन्वर्ट कर सकें। बहुत सारे छात्रों ने केवल ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन की थी। हमारे भी CP Smart Classes की ऑनलाइन क्लास चलती है, जिसमें TGT, PGT और GIC प्रवक्ता की भर्ती की स्पेशल क्लास चलती है, और हमने ऑफलाइन क्लास शुरू ही नहीं किया। तो इस तरह के बहुत सारे यूट्यूब चैनल और कोचिंग्स ऑनलाइन क्लास चलाती हैं। तो ऑनलाइन एक विकल्प है और अच्छा विकल्प है। जिन लोगों की तैयारी हो चुकी है, जो लास्ट ईयर तैयारी किए होंगे या उससे पहले कभी किए होंगे, वो टेस्ट सीरीज ज्वाइन करके अपनी तैयारी को अच्छा कर सकते हैं। और जो घर में तैयारी कर रहे हैं वो अपने सेल्फ स्टडी से तैयारी करें या फिर किसी ऑनलाइन कोर्स के माध्यम से तैयारी करें। तो ये ज़रूरी है कि आप तैयारी करते रहें। मान लीजिए कि अभी अप्रैल, हम 17 अप्रैल पे हैं यहाँ पे, और एक महीने में मान लीजिए अगर ये कंट्रोल हो जाता है और 1 से 10 जून के बीच में परीक्षा हो जाती है, तो आपके हाथ बिल्कुल खाली हो जाएंगे, आप पेपर नहीं दे पाएंगे। पेपर दे तो देंगे आप, लेकिन आप पूरी तैयारी के साथ पेपर नहीं देंगे, क्योंकि आप कोरोना से, के प्रभाव में ये सोच के बैठे रहेंगे कि परीक्षा नहीं होगी। इसलिए कभी भी ये सोच के मत बैठिए कि परीक्षा नहीं होगी। परीक्षा 1 से 10 के बीच में होगी, ये बिल्कुल मान के रखिए और अपनी तैयारी इसी बेस पे करिए, आपको निश्चित तौर पे सफलता मिलेगी। तो दोस्तों ये थी आज की अपडेट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। धन्यवाद।